Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास ट्वेल्थ के English के पोएट्री सेक्शन का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है a thing of beauty. So हम इस चैप्टर का, इस पोएम का लाइन बाय लाइन समरी देखेंगे, एक एक लाइन को ध्यान से समझेंगे एंड then हम इस चैप्टर के क्वेश्चंस करेंगे एंड ये जो, अ, हमारा पोएम वाला ये जो थर्ड चैप्टर है ये बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इस पोएम की समरी। एंड सबसे पहले हम देख लेते हैं इस पोएम के, अ, राइटर कौन है, who is the poet of this poem, John Keats. A thing of beauty के पोएट है जॉन किट्स। ओके, तो अब हम समरी स्टार्ट करते हैं। सो, जो पोएट है वो ये कहते हैं सबसे पहले तो अपने फर्स्ट स्टेंजा में, a thing of beauty is a joy forever. A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. Nothingness in the sense fade away, कभी खत्म नहीं होगा। But will keep a bower, uh, bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. अब यहाँ पे पोएट क्या कहते हैं कि a thing of beauty means कोई भी खूबसूरत चीज जो है, कोई भी ब्यूटीफुल चीज जो है वो हमेशा के लिए है, वो कभी खत्म नहीं होगी, वो हमेशा हमें सुकून दिलाती रहेगी, हमें जॉय प्रोवाइड कराती रहेगी। ठीक किस तरह, जब हम किसी छाएदार शांति भरे जगह में सोते हैं तो हमें किस तरीके की नींद आती है, बहुत ही अच्छे सपने आते हैं, हमारा हेल्थ अच्छा होता है एंड हमारा जो ब्रीथिंग है वो भी बहुत अच्छे से होता है। सेम उसी तरीके से जो किसी भी खो-, कोई भी खूबसूरत चीज है वो हमें बहुत ही सुकून प्रोवाइड करती है एंड वो जो सुकून वो हम उससे हमें मिलता है वो कभी खत्म नहीं होगा, वो हमारे मेमोरी में बस जाएगा एंड बार बार वो हमें याद आते रहेगी, वो कभी खत्म नहीं होगी। इसलिए वो यहाँ पे क्या लिखे हैं, never pass into nothingness, means कभी वो खत्म नहीं होगी। तो फर्स्ट स्टेंजा से पोएट यही कहना चाहते हैं कि जो भी ब्यूटीफुल चीजें हैं वो हमेशा के लिए हैं, वो कभी खत्म नहीं होंगी। एंड किस तरीके से उन्होंने उसे, अ, स्लीप से कंपेयर किया है, किस तरीके से सुकून भरी नींद से उसे कंपेयर किया है, ये हमें फर्स्ट स्टेंजा के थ्रू पता चलता है। हमारे नेक्स्ट स्टेंजा में पोएट जो है वो कहते हैं, therefore on every morrow, morrow means day, अगले दिन, फॉर, अ, जैसे टुमारो कहते हैं हम, वैसे every morrow, after we, uh, ready, uh, after we wreathing a flowery band bind to us. Okay, wreathing means क्या होता है, uh, बुनना, uh, गूंथना, मा, uh, मा, माला हम बनाते हैं ना फूल की, उसी को व्रीदिंग कहा जाता है। Flowery band to bind us to the earth. अब इसका पूरा मतलब हम इसको क-, पढ़ने के बाद एक बार अच्छे से समझेंगे, एक बार हम इसे रीड कर लेते हैं। Spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures of the gloomy days of all the unhealthy and o'er dark, darkened ways. O'er darkened ways means क्या होता है, अ, गलत रास्ते। फॉर एग्जाम्पल किसी भी चीज को करने के दो रास्ते तरीके होते हैं, एक सही तरीका एक गलत तरीका।
अगर हम तो यहाँ पे जो डार्कन्ड वेज की बात यहाँ पे की गई वो गलत रास्तों की बात की गई है, मींस इनह्यूमन प्रैक्टिसेस की बात की गई है। क्लियर? नेक्स्ट लाइन पे पोएट कहते हैं made for our searching. Okay, means हमारे सक्सेस के लिए, हमारे सर्चिंग के लिए, या हम अपनी किसी विश को फुलफिल करने के लिए, किसी सपने को पूरे करने के लिए जो गलत रास्तों को चुनते हैं, उसके बारे में यहाँ पे पोएट ने बात की है। यस, उसके बाद ये कहते हैं yes in spite of all some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. Clear? अब यहाँ पे इस सेंटेंस, इस पूरे स्टैंजा से पोएट हमें क्या बताना चाहते हैं? तो पोएट यहाँ पे ये कहते हैं जब भी हम नींद से अगले दिन उठते हैं, जब भी हम नींद से अगले दिन उठते हैं तो हमारा अर्थ के साथ एक अलग कनेक्शन बन जाता है। हम अर्थ को काफी ब्यूटीफुल तरीके से देखते हैं, बहुत ही पॉजिटिव माइंडसेट के साथ देखते हैं, ऑप्टिमिज्म के साथ देखते हैं, एक सकारात्मकता के साथ देखते हैं। क्यों? क्योंकि एक दिन पहले हमें बहुत ही अच्छी नींद आई है, हमें बहुत अच्छे अच्छे सपने आए हैं एंड हमारी जो नींद है वो बहुत अच्छे तरीके से पूरी हुई है। इसलिए यहाँ पे जो पोएट है वो कहते हैं कि जब भी हम अगले दिन सुबह उठते हैं, हम अर्थ के साथ एक फूलों की एक अलग सी माला तरीके से गूंथते हैं जो हमें अर्थ के साथ क्या करती है, बाइंड करके रखती है, अर्थ के साथ हमें जोड़ के रखती है। ये हमें कहते हैं पोएट इन दो स्टेंजा में। अब नेक्स्ट लाइन पे पोएट क्या कहते हैं, स्पाइट ऑफ ऑल डेस्पॉन्डेंस। अब यहाँ पे कौन कौन से वर्ड्स यूज हुए हैं, despondence, inhuman dearth, noble of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and oil darkened ways. अब इन सब का मतलब क्या है? यहाँ पे पोएट ये कहना चाहते हैं कि जो हमारा लाइफ है, जो किसी एक ह्यूमन बीइंग की जो लाइफ होती है, उसमें एक सैडनेस आना, लॉनलीनेस आना, डिप्रेशन आना या शांति अलोन रहना और दुख आना, ये सारी चीजें कॉमन है। एंड कई बार हम खुद से गलत रास्तों को अपनाते हैं। ये सब चीजों के बावजूद, इन सब चीजों के बावजूद जो थिंग ऑफ ब्यूटी है वो हमें इन सबसे छुटकारा मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, हमारा कोई दिन है, हम एक, एक दिन में बहुत ही लॉनली फील कर रहे हैं, डिप्रेस्ड फील कर रहे हैं, बहुत ही दुखी है, खुशी हमें मिल नहीं रही, बहुत ही निगेटिव थॉट्स आ रहे हैं माइंड में, एंड उसका रीजन क्या है कि हमने कोई गलत तरीके से कुछ काम को किया हो। बट अगर आपको बहुत ही सुंदर नज़ारा दिखने लगे कि आपके सामने पहाड़ है, नीचे में झील है एंड चिड़िया वहां पे उड़ रहे हैं, तालाब में बतख तैर रही है, खूबसूरत खूबसूरत फूल खिले हैं पेड़ों पे, तो आपका जो ये सारा थॉट था निगेटिविटी का, डिप्रेशन का, लॉनलीनेस का, उस सीन को, उस सीनरी को देख के सब चीज हमारे माइंड से निकल जाता है। इसलिए जनरली घरों में हमने देखा होगा कि हम फोटो फ्रेम्स, पोस्टर्स लगा के रखते हैं अपने घर में, घर के डाइनिंग हॉल्स में, घर के लिविंग रूम्स में, बेडरूम्स में, जिससे क्या होता है कि उस खूबसूरत से ब्यूटीफुल नेचर को देख के, लैंडस्केप को देख के हमारे अंदर जो निगेटिव थॉट्स है वो सब हट जाए एंड एक तरीके का ऑप्टिमिज्म हमारे अंदर आ जाए। यही चीज इस इस, इस स्टैंजा से पोएट हमें समझाना चाहते हैं कि कितना भी हमारे अंदर डिप्रेशन वाले थॉट्स हैं, लॉनलीनेस आए और निगेटिव थॉट्स आए, एक थिंग ऑफ ब्यूटी जो है वो इन सबको हटा के हमारे एक अंदर एक अलग नई ऑप्टिमिज्म पैदा कर देती है। ऑप्टिमिज्म से मतलब यहां होता है सकारात्मकता। क्लियर? अब हम नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट स्टैंजा में पोएट हमसे क्या कहना चाहते हैं। Okay, such the sun, the moon, trees old and young sprouting a shady boon for simple sheep, and such are daffodils with the green world they live in, and clear rills that for themselves a cooling covert make against against, okay, यहाँ पे उस पोएट पोएम के लैंग्वेज में कई सारे वर्ड्स को तोड़ मरोड़ के लिखा जाता है। यहाँ पे पोएट्स को खुली छूट दी गई है कि वो किसी, किसी भी तरीके से किसी भी वर्ड्स को अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। तो पोएम्स में हम ग्रामर या फिर स्पेलिंग के बारे में नहीं सोचते, हमें बस उसको रीड करना है, क्योंकि लास्ट के वर्ड्स एंड कई सारी चीजें पोएम को मैच करने के लिए पोएट्स अलग तरीके से यूज करते हैं। The hot season, the mid of the, the mid forest break rich with a sprinkling of fair musk roses blooms. अब यहाँ पे पोएट कुछ समझाना नहीं चाहते, मीन्स यहाँ पे कुछ अलग वो हमें समझा नहीं रहे हैं, बस वो हमें एग्जाम्पल्स दे रहे हैं ब्यूटीफुल थिंग्स की। किन किन चीजों का एग्जाम्पल दे रहे हैं? Sun, moon, trees, old and young, दोनों। सन का एग्जाम्पल दे रहे हैं, मून का एग्जाम्पल दे रहे हैं कि ये दोनों बहुत ही खूबसूरत दृश्य हमें प्रोवाइड कराते हैं। क्यों? सूरज जब सुबह सुबह उगता है तो, तो और जब सन सेट होता है तो वो दोनों जो टाइम होते हैं बहुत ही खूबसूरत, वहां पे जो लैंडस्केप है वो बनता है। एंड सन जो है वो पूरे दिन हमें रोशनी प्रोवाइड करता है, जिससे बाकी जो ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स है या जो बाकी बाकी थिंग्स ऑफ ब्यूटी है वो हमें क्लियरली दिखे। एंड मून किस तरीके से, रात में मून भी हमें लाइट प्रोवाइड करता है सन के लाइट को रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्ट करके, एंड जिस रात में मून अच्छे से दिखाई देता है वो रात काफी खूबसूरत लगती है। इसलिए यहाँ पे सन और मून को क्या कहा गया है, थिंग ऑफ ब्यूटी कहा गया है। नेक्स्ट लाइन पे जो पोएट है वो कहते हैं ट्रीज ओल्ड हो या यंग हो, नई ट्रीज हो या पुरानी ट्रीज हो, वो क्या करती है, हमें शेड प्रोवाइड करती है। किनके लिए? शेडी बून यानी छाया प्रोवाइड करना, शेडी बून यानी छाया। फॉर सिंपल शिप्स मींस यहां पे सिर्फ शिप की बात नहीं की गई है, सिर्फ यहां पे एक एग्जांपल के लिए शिप को ले लिया गया है और शीप को ले लिया गया है, एक भेड़ जिसे कहते हैं हम, तो उनके लिए क्या है, छाया प्रोवाइड करती है। बट एक तरीके से हम देख सकते हैं कि हमारे लिए भी छाया पेड़ जो है वो प्रोवाइड करते ही हैं। नेक्स्ट यहां पे कहा गया है डैफोडिल्स। डैफोडिल्स एक प्रकार का फूल है, एक फ्लावर का नाम है daffodil. With the green world they live in, daffodils and the green world they live in means forest की बात यहाँ पे की गई है। एक तरीके से नेचर के सभी चीजों को यहाँ पे a thing of beauty से कंपेयर करके इस स्टैंजा में एग्जांपल दिया गया है। यहाँ पे कुछ समझने वाली चीज नहीं है, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है इस पोयम का। क्यों? क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस कई बार आए हैं। क्या पूछा जाता है क्वेश्चन में, पूछ देगा किस किस थिंग्स ऑफ ब्यूटी के बारे में यहाँ पे पोएट ने बात की इस पोयम में, या पूछ देगा सन एंड मून को उन्होंने क्यों थिंग ऑफ ब्यूटी कहा है, या फिर पूछ देगा कि ओल्ड एंड यंग ट्रीज का जिक्र पोएट ने किस लिए किया है। ये सारी चीजें यहाँ पे इससे क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, बट समझने वाली चीज यहाँ पे नहीं है। That for themselves a cooling covert make against the hot season means गर्मी में जो ये सारे पेड़ हैं, ये सारे जो नए पुराने वृक्ष हैं, ये सारे जो फूल हैं एंड जो भी हर्ब्स एंड श्रब्स हैं, ये गर्मी के सीजन में हमें बहुत ही सुकून प्रोवाइड करते हैं, हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल प्रूव होते हैं। Rich with sprinkling of fair musk rose blooms. अब fair musk rose blooms means गुलाब की खुशबू। तो गुलाब की खुशबू जिस तरीके से आती है कितना अच्छा फील होता है, यही चीज के बारे में पोएट ने इस स्टैंजा में कहा है। तो ये स्टैंजा समझने वाला नहीं था, बट आपको एग्जाम्पल्स याद रखने कि किस चीज को किस चीज से कंपेयर किया गया है। तो एक बार फिर हम देख लेते हैं, सन एंड मून को कंपेयर किया गया है सनराइज, सनसेट एंड दिन भर रोशनी प्रोवाइड करने एंड ब्यूटीफुल से। ट्रीज को किससे कंपेयर किया है? ट्रीज, हर्ब्स, श्रब्स, डैफोडिल्स, इन सबको कंपेयर किया है हॉट सीजन में हमें छाया प्रोवाइड करने के लिए, हमें सुकून प्रोवाइड करने के लिए एंड हॉट सीजन से हमें बचाने के लिए। एंड रोज को किससे कंपेयर किया गया है? अच्छी अच्छी स्मेल प्रोवाइड कराने के लिए, खुशबू प्रोवाइड कराने के लिए, हमारे एनवायरनमेंट को अच्छा रखने के लिए। क्लियर? अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टैंजा पे। यहाँ पे जो पोएट है वो कहते हैं, and such too is the grandeur of the dooms we have imagined for the mighty dead all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of immortal drink pouring into uh, uh, pouring unto us from the heavens brink. अब यहाँ पे जो पोएट है वो जो हम पुरानी कथाएं जो हमारे में सुनने आती है, माइटी डेड। अब यहाँ पे माइटी डेड, यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है, ये माइटी डेड से पोएट का यहाँ कहना है हमारे ancestors, ancestors in the sense हमारे पूर्वज। तो हमारे पूर्वजों की या हमारे पुराने जमाने की पौराणिक कथाओं में जो भी हमने कहानियां सुनी है, जो भी कहानी हम सुनते आए हैं या हमें सुनाई जाती है या हम पढ़ते हैं, वो सारी चीजें भी हमारे माइंड में बस जाती है एंड वो चीज जो है हमें बार बार याद आती है। इसलिए उसे भी उन्होंने a thing of beauty से कंपेयर किया है। क्यों कंपेयर किया है? क्योंकि हम जब अपनी पुरानी कथाओं को सुनते हैं, पौराणिक कथाओं के बारे में सुनते हैं, तो हमारे माइंड में एक अलग सी पॉजिटिविटी आती है। एक तरीके से हमारा माइंड जो है वो रिफ्रेश हो जाता है एंड हमें एक ऑप्टिमिज्म मिलता है, पॉजिटिवनेस हमारे अंदर आती है और वो हमारे माइंड के निगेटिव थॉट्स को रिमूव कर देता है। इसीलिए जो हमारे पुराने कथाएं हैं, माइटी डेड की जो स्टोरीज हैं, हमारे एंसेस्टर्स की जो स्टोरीज हैं, वो हमें क्या करती है, निगेटिविटी से, डिप्रेशन के थॉट से बचाती है। इसलिए उसे भी इन्होंने थिंग ऑफ ब्यूटी से कंपेयर किया है। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, लास्ट लाइन जो इस पोएम की, an endless fountain of immortal drink. Endless fountain of immortal drink means ये जो थिंग ऑफ ब्यूटी है वो एक एंडलेस फाउंटेन है एंड इमॉर्टल ड्रिंक से इनका मतलब ये है कि ये कभी खत्म नहीं होगी। मींस किसी भी चीज की सुंदरता कभी खत्म नहीं होती, वो दिन ब दिन बढ़ती जाती है, हमारे माइंड में वो हमेशा के लिए बस जाती है एंड वो वहां से कभी रिमूव नहीं होती। एंड अब या ये क्या कहते हैं, from the heavens brink means स्वर्ग से आई हुई फाउंटेन जिसमें क्या है, इमॉर्टल ड्रिंक है। इस तरीके से हमारा पोयम जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। एक बार हम फिर से इस पोयम को एक बार तेजी से पढ़ लेते हैं, एक साथ जोड़ के, अभी हमने पार्ट पार्ट में पढ़ा। तो यहाँ पे पोएट जो है वो कहते हैं a thing of beauty जो है वो हमेशा के लिए होती है, उसकी जो ब्यूटीफुलनेस है वो कभी, जो उसकी जो ब्यूटी है वो कभी खत्म नहीं होती है, वो इनफैक्ट वो और बढ़ते रहती है, हमारे माइंड में वो हमेशा के लिए बस जाती है। ठीक उसी तरह जिस तरीके से किसी छायादार वृक्ष के नीचे या छायादार जगह पे, शांति जगह पे जब हम सोते हैं तो हमें बहुत ही अच्छे से नींद आती है एंड हम, हमें एक अलग सा सुकून मिलता है। अब उसके बाद पोएट कहते हैं कि जब अच्छे से सोने के बाद हम जब अगले दिन उठते हैं तो अर्थ के साथ हमारा एक अलग सा कनेक्शन बन जा रहता है, अर्थ के साथ हम और क्लोज हो जाए रहते हैं। ठीक उसी तरीके से उन्होंने इसे कंपेयर किया है कि हम अगले दिन जैसे ही सुबह उठते हैं तो हम फूलों की एक माला बनाते हैं जो हमें अर्थ के साथ जोड़ के रखती है। नेक्स्ट लाइन पे आप पोएट कहते हैं कि जो ह्यूमन की जो लाइफ है, जो मनुष्य की जो जिंदगी है, वो दुख से, वो लोनलीनेस से, वो डिप्रेशन से, वो निगेटिविटी से कॉमन चीजें हैं, वो उनकी लाइफ में आएंगी ही आएंगी। एंड कई बार ये सारी चीजें हमारे पास इसलिए आती है क्योंकि हम खुद से किसी गलत तरीके, गलत रास्ते में चले जाते हैं या किसी काम को कंप्लीट करने के लिए गलत रास्ता अपना लेते हैं। तो ये सब चीजें मिलकर जब हमारे अंदर डिप्रेशन, निगेटिविटी, पैसिवनेस, पैसिमिज्म, ये सब जब हमारे अंदर क्रिएट करती है तो एक छोटी सी ब्यूटीफुल चीज ये सब चीज हमारे दिमाग से निकाल के हमें क्या कर देती है, पॉजिटिवनेस से फुलफिल कर देती है। और एग्जाम्पल्स में पोएट हमें बताते हैं कि किस तरीके से सन जो है और मून जो है वो किस a thing of beauty से रिलेटेड है। एंड then हमें बताते हैं कि किस तरीके से जो पेड़ है वो हमें छाया प्रोवाइड करते हैं एंड गर्मी के सीजन में हमें वो गर्मी से बचाते हैं एंड then हमें रोज की खुशबू के बारे में वो बताते हैं। एंड उसके बाद फाइनली पोएट जो है वो हमें ये कहते हैं कि हमारे एंसेस्टर्स जो है, जो माइटी डेड हैं, उनकी जो स्टोरीज हमें सुनने में मिलती है वही स्टोरीज क्या है, वो स्टोरीज भी थिंग ऑफ ब्यूटी से रिलेटेड है। क्यों रिलेटेड है? क्योंकि उन चीजों से भी हमें सीख मिलती है, हमें प्रेरणा मिलती है, निगेटिव थॉट्स हमारे माइंड के चले जाते हैं। एंड यहाँ पे पोएट इसको एंड करते हैं कि जो थिंग ऑफ ब्यूटी है वो एक इमोर्टल डिंग का एंडलेस फाउंटेन है जिसे हेवन से हमारे लिए भेजा गया। एंड यहाँ पे हमारा पोएम जो है वो खत्म हो जाता है। तो I hope ये पोएम आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा एंड इसमें आपका कोई डाउट नहीं बचा होगा। अगर कोई सा भी आपको इसमें डाउट है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, सारे कमेंट्स के रिप्लाई आपको टाइम टू टाइम मिलते ही हैं। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस। सो क्वेश्चंस हम देखते हैं इस चैप्टर के। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, mention any four things of beauty that add joy to our life. अब यहाँ पे देखिए जो लाइन को मैंने बहुत इंपॉर्टेंट बताया था वो लाइन यहाँ पे क्या है, वही लाइन को यहाँ पे यूज कर दिया गया। आ, उसी क्वेश्चन को यहाँ पे सबसे पहला हमारा क्वेश्चन क्या है वही है। तो क्या क्या चीजें थी हमारे, सबसे पहले सन हो गया, देन मून हो गया, then daffodils and then roses. ये चीज एक तरीके से हम जो हमें पोयम के थ्रू पता चली वो हम लिख सकते हैं, बट अगर हमें पोयम के बाहर का कुछ एग्जाम्पल देना है वो भी हम अपने मन से एग्जाम्पल यहाँ पे दे सकते हैं। Next question is mention any two things which cause pain and suffering. कोई से भी दो चीजें जो क्या करती हैं, पेन एंड सफरिंग कॉज करती है। तो इसका हम आंसर क्या दे सकते हैं, हमारा पेन एंड सफरिंग कॉज करने का जो रीजंस हो सकता है वो क्या हो सकता है हमारे लिए, निगेटिव थॉट्स हो सकते हैं, लोनलीनेस हो सकते हैं, रॉन्ग वेज हो सकते हैं, गलत रास्ते, डार्कन वेज जिसे पोयम में लिखा गया, ये सारी चीजें क्या है, पेन एंड सफरिंग का कॉज बनती है। तो यहाँ पे सिर्फ टू पूछा गया है, लेकिन हमारे पास कई सारे ऐसे आंसर्स हैं, तो हम उनमें से कुछ भी इसमें लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what makes human beings love life in spite of troubles and suffering. अब यहाँ पे सिंपल से इसका छोटा सा आंसर है, थिंग ऑफ ब्यूटी। कोई भी खूबसूरत चीज जो है वो क्या करती है, ह्यूमन बींग्स को जिंदगी से प्यार करने के लिए मोटिवेट करती है उनके पेन और सफरिंग के बावजूद। तो इसका आंसर क्या होगा, अ थिंग ऑफ ब्यूटी। अब अ थिंग ऑफ ब्यूटी में हम कई सारे इनके एग्जांपल्स लिख देंगे क्योंकि आंसर को हमें लंबा करना है। Okay, next question, why is grandeur associated with mighty dead. Okay, अब ग्रैंड्योर को माइटी डेड से एसोसिएट क्यों किया गया है? तो grandeur of mighty dead means यहाँ पे हो गया जो हमारे एंसेस्टर्स की जो हमने कहानी सुनी, इन सबसे उसे क्यों रिलेट किया गया है? क्योंकि ये जो कहानियां है वो भी हमें मोटिवेट करती है, हमारे माइंड से निगेटिव थॉट्स को रिमूव कर देती है एंड हमारे अंदर एक पॉजिटिव थॉट्स ले आती है। ठीक किस तरीके से, जैसे थिंग्स ऑफ ब्यूटी हमारे अंदर पॉजिटिव थॉट्स लाती है निगेटिव थॉट्स को रिमूव करके, इसलिए यहाँ पे ग्रैंड्योर को माइटी डेड से रिलेट किया गया है। Okay, our next question is how is a thing of beauty joy forever. तो अब thing of beauty joy forever को क्यों है? क्योंकि हमारे मेमोरी में जो थिंग ऑफ ब्यूटी है वो परमानेंटली फिट हो जाती है, परमानेंटली स्टोर हो जाती है हमारे मेमोरी में, एंड ये जो है वो सिर्फ इंक्रीज होती है, कंटिन्यूअसली इंक्रीज होती है एंड नेवर फेड अवे। ये हमें इस पोयम में पता चला कि never fade away, never fade away to nothingness. या ये लाइन हमें इस लेसन से, लेसन से याद रखना है। क्या कि ये लाइन अगर हम अच्छे से लिख दिए तो आंसर चेक करने वाले को लगेगा कि हाँ इस बच्चे को आंसर आता है। कौन सा line? Never fade away to nothingness. जो थिंग ऑफ ब्यूटी वो कभी नथिंगनेस में फेड अवे नहीं होती। Clear? Okay, our next question is how does a thing of beauty provide shelter and comfort. अब thing of beauty shelter and comfort क्यों प्रोवाइड करती है, ये मैंने आपको हर लाइन पे एक ना एक बार एक्सप्लेन किया है। जितने स्टैंजा हमने यहाँ पे रीड किए हैं उनमें कई बार मैंने ये आपको एक्सप्लेन किया है। तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके लिए क्या है, होमवर्क है। इसका आंसर मुझे कमेंट में जरूर चाहिए। एंड, uh, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Okay, so our next question is how would man suffer in the absence of beauty, in the absence of thing of beauty. Clear? अब थिंग ऑफ ब्यूटी के एब्सेंस में जो मैन है, जो ह्यूमन बींग्स है, वो किस तरीके से सफर करेंगे? तो इसका आंसर हम क्या लिख सकते हैं, जब ह्यूमन बींग्स के पास थिंग ऑफ ब्यूटी नहीं होगी तो उनके माइंड के जितने भी निगेटिव थॉट्स है, जो डिप्रेसिव थॉट्स है, जो निगेटिव इंपैक्ट्स है, जो पेसिमिज्म है, वो सब क्या है, वैसी की वैसी ही रहेंगी एंड कोई उनके पास फैक्टर नहीं होगा जिंदगी से प्यार करने का, एंड इस तरीके से उनके पास बहुत ही पेन एंड सफरिंग्स होगी। Clear? Okay, our next question is what does a thing of beauty do for us. अब ये भी हमने कई बार इसका आंसर डिस्कस किया है, तो ये आपके लिए फिर से एक होमवर्क। तो ये दो होमवर्क मैंने आज आपको दिए हैं इस, इस स्टोरी, इस पोयम से।
Next question is, why does Keats consider an endless fountain of immortal drink and why does he call its drink immortal? अब देखिए, अब मैंने जैसे हर बार मैं आपको ये बताता हूं कि क्वेश्चन अलग होते हैं बट आंसर सेम होता है। तो हमने यहाँ पे लिखा है how is a thing of beauty a joy forever. अब ये छोटा सा क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन को अगर बड़े फॉर्म में लिखना है तो ये क्वेश्चन बन जाएगा। आंसर दोनों क्वेश्चंस के वर्ड टू वर्ड सेम हमें लिखने हैं, बस क्वेश्चन यहाँ पे अलग है। Clear? Okay, forward to our next question. How does a thing of beauty bring joy to our life? फिर से क्वेश्चन रिपीट, किस तरीके से लाइफ में जॉय लाते हैं, सारे एग्जाम्पल्स हमें लिख देने हैं कि किस तरीके से हमारे निगेटिव थॉट्स को रिमूव करके, हमारे डिप्रेसिव थॉट्स को रिमूव करके हमें ऑप्टिमिज्म प्रोवाइड करते हैं, सकारात्मकता प्रोवाइड करते हैं एंड uh, हमारे माइंड uh, को रिफ्रेश करते हैं एंड हमारे पेन एंड सफरिंग्स को रिमूव करते हैं। यही चीज हमें यहाँ पे लिख देना है। तो pain and sufferings and a thing of beauty is a joy forever, और क्या हम यहाँ पे लिख सकते हैं, जो लाइन मैंने अभी आपको पहले बताई, ये सारी जो चीजें हैं ये हमें याद रखनी है एंड हर आंसर में ये चीज हमें यूज कर देना है, क्योंकि इस पोएम में कोई ज्यादा चीजें नहीं है, बस यही चीज है कि किस तरीके से जो थिंग ऑफ ब्यूटी हमारे पेन एंड सफरिंग्स को रिमूव कर देती है। दैट्स इट। हर आंसर में यही चीज हम डाल देंगे, हमें अच्छे अच्छे मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे, फुल मार्क्स भी मिलेंगे, क्योंकि इसमें कोई ज्यादा थीम नहीं है, इसका मेन थीम ही वही है। And next question, that was it. Okay, so अच्छी स्टोरी थी, काफी छोटी सी स्टोरी, सॉरी पोयम थी एंड ब्यूटीफुल सी पोयम थी एंड कई सारे क्वेश्चन भी हमने किए एंड अब मुझे लगता है कि हमारा ये जो पोयम है वो पूरी तरीके से प्रिपेयर हो चुका है। अब इसके आगे के पोएम्स के लिए आपको नेक्स्ट वीडियोस देखिए एंड हमारा सिलेबस इजीली यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा एंड देन एग्जाम टाइम तो रिवीजन में हर बार आपको बताता ही हूँ कि वो टाइम बहुत ही अच्छे से होने वाला है, तो आपको बस हमारा यहाँ पे साथ जुड़े रहना है एंड जो भी टारगेट आपका है मार्क्स का वो सब हम आपको हेल्प करेंगे अचीव करने के लिए। क्लियर? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।